जब बरसा पानी। भोलू और अमन दोनों भाई थे। शाम का समय था। वे दोनों पार्क में खेल रहे थे। तभी अचानक आसमान में काले काले बादल छा गए। अंधेरा सा छाने लगा। भोलू, अमन, लगता है बारिश आने वाली है। चलो जल्दी से घर चलें। अमन, हाँ भोलू, तुम ठीक कह रहे हो। माँ भी परेशान हो रही होगी। भोलू, अमन, एक बात बताओ, क्या तुम जानते हो कि पानी कैसे बरसता है? अमन, नहीं भोलू, मैं जानता तो नहीं हूँ, लेकिन जानना चाहता हूँ। भोलू, चलो आज माँ से पूछते हैं। दोनों जल्दी जल्दी घर की तरफ जाते हैं। अमन, माँ देखो पानी बरसने लगा। भोलू, माँ यह बताओ पानी कैसे बरसता है? माँ, बच्चों, जब सूर्य की किरणें नदी एवं तालाब आदि पर पड़ती हैं तो पानी गर्म हो जाता है। तुम लोग जानते हो कि गर्म पानी होने पर पानी भाप बनकर ऊपर आसमान में उड़ जाता है। ऊपर जाने पर जब यही भाप ठंडी हो जाती है तो बादल बनकर पानी बरसाती है। इसे हम वर्षा कहते हैं। भोलू, माँ, आज आपने हमें बहुत ही ज्ञानवर्धक बातें बताई। बच्चों, वर्षा का हमारे जीवन में बहुत महत्व है। यदि वर्षा न होगी तो हमारी धरती पर कोई भी पेड़ पौधा नहीं उपज सकेगा। धरती पर कोई भी फसल पैदा नहीं हो सकेगी। नदियां सूख जाएंगी। पशु पक्षी बिना पानी के जीवित नहीं रह पाएंगे। इसलिए वर्षा पर ही हमारा जीवन निर्भर होता है। सभी मनुष्यों को यह चाहिए कि वे वर्षा के जल के महत्व को समझें और इसका सदुपयोग करें। वर्षा के जल को व्यर्थ में न जाने दें। आज हम सभी को वर्षा के जल का अधिक से अधिक उपयोग करने का हर संभव प्रयास करना चाहिए।